अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है meninges of the brain spinal cord. अब जो brain और spinal cord है इसके ऊपर कवरिंग्स होती है, जिस तरह जितने भी वाइटल ऑर्गन्स है बॉडी के, इन सब ऑर्गन्स के ऊपर कवरिंग्स होती है ताकि उसको बचाया जा सके इंजरी के इंजरी से, या कोई प्रेशर ऊपर से फोर्स लगे तो उसको मिनिमाइज़ किया जाए, और जितना भी आगे जाके फ्रिक्शंस वगैरह होते हैं वो फ्लूइड के ज़रिए उनको रिड्यूस किया जा सकता है। तो पूरा उसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, वीडियो को आखिर तक देखें, बहुत सी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेंगी। Thank you. Start करते हैं meninges of the brain and spinal cord. Meninges of the brain and spinal cord. ठीक, तो देखो हमारे पास meninges क्या है असल में, ये कवरिंग्स है, coverings of the brain and spinal cord. तो आ, क्या करते हैं हम लोग, पहले स्टार्ट एक lateral view of the brain, उसमें fore brain, mid brain और spinal cord का एक लेटरल व्यू हम ड्रा करते हैं और आगे जाके उसको समझते हैं। तो ये हमारे पास एक लेटरल व्यू होगा। आप इसको तरीके को फॉलो करें, एक आसान तरीका है लेटरल व्यू ड्रा ड्रा करने का। तो अगर आपको अच्छी लगेगी ये वीडियो और एक ये तरीका अच्छा लगेगा आपको। ये हो गया हमारे पास पोन्स और ये हो गया है medulla oblongata और ये spinal cord. ठीक, क्या क्या है ये? ये है हमारे पास सेरिब्रम, ये हो गया है mid brain, smallest part of the brain, और ये पोन्स, medulla oblongata, और यहाँ पे ये हमारे पास spinal cord. ठीक, एक और चीज़ हम लोगों ने ड्रा नहीं की वो है सेरिबेलम, इसको ये ड्रा करेंगे। ये है सेरिबेलम।
तो ये हमारे पास एक व्यू हो गया है लेटरल व्यू ऑफ द हमारे पास cerebrum, fore brain, mid brain, hind brain and जो spinal cord का लेटरल व्यू हो गया। मैं इसको कलर करता हूँ ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे, फिर मैं को वीडियो को पास करता हूँ ताकि आप बोर भी ना हो और जल्दी से मैं उसको कलर करके आपको दिखाता हूँ। वो, वो उसके डायग्राम को पूरा हम लोगों ने कलर कर लिए। तो अभी ये पूरा डायग्राम के ज़रिए हमें पता चल गया कि fore brain कहाँ है और mid brain कहाँ है, hind brain कहाँ है। तो ये सेरिब्रम fore brain बनाता है, mid brain और pons medulla oblongata, mid brain हो गया, पोन्स medulla oblongata ये और सेरिबेलम ये आके hind brain बनाते हैं spinal cord. तो ये पूरा एक meninges होती हैं। कौन कौन सी meninges होती हैं मैं पहले ड्रा करता हूँ। देखो हमारे पास सबसे पहले जो ऊपर की लेयर होती है जाके जो अटैच होती है, फुली अटैच होती है किसके साथ, ऐसे brain और spinal cord के साथ, वो होती है Pia mater. वो Pia mater जो है वो एक मस्कुलर वो होती है, मस्कुलर कवरिंग होती है। मस्कुलर कवरिंग का मतलब ये है कि उसमें जो आर्टरीज वगैरह हैं वो आर्टरीज के ज़रिए वहाँ पे जितना भी न्यूट्रिएंट्स वगैरह हैं वो इसी Pia mater के ज़रिए पास होते हैं। ये Pia mater, ये ब्लू से मैं शो करूँ Pia mater. तो Pia mater क्या है, ये कवरिंग है meninges, meninges का एक वो कवरिंग है जो कि brain और spinal cord को ये कवर करता है और ये इतना क्लोजली इसके साथ अटैच होता है कि हम इसको इजीली इसको अलग नहीं कर सकते डायसेक्ट करते हुए brain को या सर्जरी करते हुए ना। तो ये बहुत ही क्लोजली इसके साथ होता है। तो क्या होता है हमारे पास meninges कौन कौन सी है, पहली तो होगी कौन सी, Pia mater, ठीक। तो ये Pia mater हो गई है। अब दूसरी कौन सी है, दूसरी जो है वो है हमारे पास Arachnoid mater. सॉरी ये मैटर जो है यहाँ पे ए सिंगल सिंगल टी आता है, डबल टी नहीं आता, एम ए टी आर, ये गलती होगी। आ, जिस तरह हमारे पास ग्रे मैटर में, ग्रे मैटर में हम लोग double T M A double T E R use करते हैं, यहाँ पे Pia mater और Arachnoid mater में सिंगल टी यूज़ करते हैं, एम ए टी आर। तो ये मेजर मिस्टेक होती है, सॉरी मुझसे भी होगी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ना, तो आप भी ये गलती ना करें। तो ये हो गया Pia mater. और अगला कवरिंग आता है वो है Arachnoid mater. Arachnoid mater इससे थोड़ा सा ऊपर की तरफ होता है, इसमें स्पेस होता है। वो स्पेस क्यों होता है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ये क्या हो गया हमारे पास, Arachnoid mater.
M A T E R, arachnoid mater. तीसरा जो मेम्ब्रेन है meninges का लेयर है वो कौन सी है, वो है dura mater, dura mater, D U R A dura M A T E R. ठीक, ये हमारे पास तीन meninges की लेयर्स हो गई। ड्यूरा मेटर कहाँ पे, ड्यूरा मेटर ये इस तरह प्रेजेंट होगी इसके ऊपर। आप सोच रहे होंगे ना कि आ, मैंने आ, जो Arachnoid mater है उसको थोड़ा सा अलग ऐसे डायलेट करके मैंने ड्रा किया है और जो ड्यूरा मेटर है वो इसी तरह लाइन में देखो यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस दी है ना, ये देखो ये स्पेस दी है, लेकिन जो हमारे पास ड्यूरा मेटर है वो इसी तरह जहाँ पे इस तरह ये Arachnoid mater जा रहा है उसी तरह हम लोगों ने लिख दिया है, इसको ड्रा कर दिया है। इसके पीछे भी एक रीज़न है, मैं आगे जाके बताता हूँ आपको। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि ना ये हमारे पास ड्यूरा मेटर, Pia mater और Arachnoid mater के बीच में यहाँ पे जो स्पेस है इसको स्पेस को हम लोग क्या कहते हैं, इस स्पेस को कहते हैं Subarachnoid space. ये स्पेस क्या है, इस स्पेस को थोड़ा सा इसको कलर कर दूँ, सॉरी सॉरी, ये इस स्पेस को क्या कहते हैं, Subarachnoid space. ठीक, इस sub arachnoid space, sub arachnoid space में यहाँ पे फ्लूइड प्रेजेंट होता है जो कि सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड है, सी एस एफ, इसको सी एस एफ इसका प्रोनो उसको एब्रीवेशन है सी एस एफ। यहाँ पे सब एरेक्नॉइड स्पेस में C S F fluid present होता है। वो क्या करता है, इनके बीच में फ्रिक्शन को या फोर्स को रिड्यूस करता है। और ये सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड कहाँ से आता है और ये कहाँ बनता है, ये असल में brain के अंदर कुछ हमारे पास स्पेसेस होती हैं, उन स्पेसेस में वो चार स्पेसेस होती हैं और इन स्पेसेस में वो सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड बनता है। जिस तरह हमारे पास लेटरल वेंट्रिकल्स हैं, उनको स्पेसेस को वेंट्रिकल कहते हैं, lateral ventricle, third ventricle, fourth ventricle, इनमें सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है। और ये यहाँ पे जो सब एरेक्नॉइड स्पेस है यहाँ पे ये ट्रेवल करता है ताकि वो फ्रिक्शन को, फ्रिक्शन के ज़रिए और फोर्स के ज़रिए अगर इंजरी लगे तो वो उसको रिड्यूस करता है। ये क्या हो गया हमारे पास सब एरेक्नॉइड स्पेस। अब ये जो हमारे पास ड्यूरा मेटर और एरेक्नॉइड, Arachnoid mater के बीच में जो स्पेस है उसको कहते हैं Subdural space.
Subdural space, ठीक, ये Subdural space हो गई। Subdural space जो है वो पोटेंशियल स्पेस है। पोटेंशियल स्पेस का क्या मतलब है कि यहाँ पे तीन शीट फ्लूइड प्रेजेंट होता है। ये अक्सर तब इस तरह हमें दिखाई देता है जब यहाँ पे अगर कोई ब्लड वगैरह या फ्लूइड जमा हो जाए तो ये थोड़ा सा ये फूल जाता है, यहाँ पे डायलेट हो जाता है। जिस तरह फ़र्ज़ करो हमारे पास ये हैंड है ना, हमारे दो हैंड है, तो अगर इसमें बीच में कोई क्रीम लगाए या कोई इस तरह जेल वगैरह लगाए तो यहाँ पे सीधा फुल जिस तरह की कोई लेयर हो ही ना, पोटेंशियल स्पेस हमें नज़र ही नहीं आता। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे इसको थोड़ा सा खोल दें या हवा भर दें, यहाँ पे कुछ फ्लूइड वगैरह जमा हो जाए तो इस तरह खुल जाएगी। इसी तरह अगर इस स्पेस के Subdural space के बीच में अगर फ्लूइड या कोई ब्लड वगैरह इस तरह कोई जमा हो जाए तो ये डायलेट हो जाता है यहाँ पे, वरना ये वैसे ही पोटेंशियल स्पेस होता है ये, ठीक। तो ये हो गया हमारे पास Subdural space. और ये तो मैंने आपको पहले स्टार्ट में बताया था ना कि यहाँ पे कुछ स्पेसेस होती हैं। हम लोगों ने ये Arachnoid space, Arachnoid mater को इस तरह अलग यहाँ पे क्यों क्यों बनाया है, ये असल में होता है इस तरह। यहाँ पे कुछ स्पेसेस होती हैं, जिस तरह ये स्पेस है ना, ये स्पेस है और यहाँ पे और ये स्पेस है, ये सेरिब्रम और mid brain के बीच में यहाँ पे जो Arachnoid mater और Pia mater के बीच में स्पेस है, इस स्पेस को हम क्या कहते हैं, ये असल में होता है आ, क्या ये सिस्टर्न्स होते हैं, इसको कहते हैं interpendicular cistern, इनको कहते हैं interpendicular cistern. मैं लिख दूँ interpendicular cistern. और ये जो यहाँ पे दूसरा स्पेस है, इस स्पेस को ये जो डायलेशन है वो है सेरिबेलम और lower part of the medulla oblongata, इस इसको कहते हैं सेरिब्लो सेरी बेलो बेलो मेडुलरी स्पेस, ठीक। अब देखो नाम से रखा है ना यहाँ पे, अगर समझ आए तो इसको याद करना बहुत आसान है। यहाँ पे ये सेरिबेलम है और नीचे medulla oblongata का लोअर पार्ट है, तो बीच में जो स्पेस है Pia mater और Arachnoid mater के डायलेशन है, उसको कहते हैं सेरेब्रो सेरेबेलो मेडुलरी स्पेस। तो ये था meninges of the brain spinal cord के बारे में। थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे दूँ कि हमारे पास तीन आ, वो लेयर्स होते हैं meninges के, एक Pia mater, Arachnoid mater और Dura Mater. जो Pia mater होता है वो फुल फर्मली अटैच होता है किसके साथ, brain और spinal cord के साथ, और इसको डाइसेक्ट करना बहुत अलग होता है। ये एक वेस्कुलर लेयर होता है ताकि जिसमें ब्लड वगैरह जो है वो जितना भी फ्लूइड वगैरह वो आराम से न्यूट्रिएंट्स वगैरह आराम से सप्लाई यहाँ पे हो सकते हैं। दूसरा जो Arachnoid mater, इनके बीच में जो स्पेस होता है इसको कहते हैं Subarachnoid space, और इस Arachnoid space में सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड प्रेजेंट होता है, और जो कहाँ से आता है वो हमारे पास वेंट्रिकल से आता है, जो कि स्पेसेस है brain में।
और तीसरा जो है वो ड्यूरा मैटर है। ड्यूरा मैटर Arachnoid mater के बाहर है, तो उसको उसके बीच में जो एक पोटेंशियल स्पेस होता है उस स्पेस को कहते हैं Subdural space. और यहाँ पे thin sheet of the fluid present होता है जो कि अक्सर या फ्लूइड के एक्यूमुलेशन वगैरह की वजह से ये डायलेट होता हुआ हमें सही से नज़र आता है। और यहाँ पे कुछ स्पेसेस थी, दो स्पेसेस थी जो interpendicular cistern और उसका हम कहते थे, सॉरी यहाँ पे सेरेब्रो सेरेबेलो मेडुलरी सिस्टर्न स्पेस नहीं, सॉरी सिस्टर्न जिसको कहते हैं सिस्टर्न, इसका प्रॉपर नाम है interpendicular cistern और cerebro medullary cistern. Thank you. अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आपको कुछ समझ आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। Thank you.